है लो गाई सरपंजी के विलोग में आपका बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोग को मेरा नमस्कार यह मन्मी पानी गरम करते हुए यह पाड़ी गीजर जिसने पानी गरम होता देख सकते हैं यह बांच की लकडियों में हम पानी गरम कर रहे हैं क्या शुबर के जो है अभी साड़ buttons बज़ञा है और यह हमारे घास के लोटे जो गास पहले पेहले कार्शी शुखा के यह लोटे हैं यह देख सकते आप अशाओ यह हमारे हल्दी सबसiiiiii कर देख मैं यह से दोपे कर देकि लोडि नुटीन जाते हैं अरु हम दिखाते हैं कि मैंसे बनाए जाते हैं हम बंड णारों हर एंदूटा घंश करद दो है उस própria और छाम डॉल पापाजी मेरे लूटा बना रहे हैं, मैं उनको दे रहा हूँ, यह इसको घाज बोलते हैं और गाजो बोलते हैं पाड़ की बासा में, गाजो के पूले, आप देख सकते हैं, यह हमारा लगबग दसवा लूटा तैयार हो रहा है, इस बार इसके कारण घास थोड़ा लेट बस मेरा काम इतना ही होता है कि मैं लूटे में पूले देता हूँ, अब इतने बड़े-बड़े बना रखे हैं, आज फाइनल है, और भी हमारे सारे लूटे हैं, आप लोगों को पहाड की याद भी आरी होगी, जो लोग पहाड से हैं, उनको तो पता है, जो किसी को अपने बच्तने की याद आरी होगी कि कैसे हम भी लूटा बनाया करते थे, यह ऐसे ठैका जाता है, यह कम से कम, 400 पूलूगा लूटा बनाया जा रहा है इस बार, सबसे बड़ा, फाइनल वाला, इसको बनाने के लिए बहुत अनुभव की जरूरत होती है, अब हम लूटे के फाइनल स्केज पे हैं, जोनी लूटा अब हमारा कम्प्लीट होने वाला है, देखे किस प्रकार से बादा जाता है, यह बहुत टिपिकल टास्क होता है, नीचे से उपर फैंकना, फिर वहाँ भी बहुत रिस्की होता है, लगबग 400 पूलूं का यह लूटा, बनकर तैयार हो रहा है, हम इसमें लाश्ट में भी टोपी भी बनाएंगे, लूटे के उपर, आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा, लूटा बनते हुए, देखते हुए, इक्ति थागर लगती है, वहासे नीचे उतरना भी बहुत होता है, यह सब गौमाता की सेवा के लिए करना पड़ता है, अभी जाड़ूं के दिन आ रहे हैं, तो उस तमें ही घास की जरुरत होती है, तो उस जरुरत को पूरा करने के लिए यहाँ पर हम इस तरह घासी गठा करके लूटे बनाते हैं, प्लेंस यानी की मैदानी सेत्र मैं पड़ूं के लिए चारा होता है, लेकिन यहाँ पर यह ही चारा होता है पड़ूं के लिए पड़ू आर बहुत कम मत्रा में आँ होगाए आता है, और गैनिक प्यवार यह घास खिला ही जाती है, जिसे जाणवर हर्ष्ट पुष्ट होते हैं, गाई बच्चिया उनके यह आत्री का वो जन होता है यह पेड़ बनने के लिए और उनको तागत आती है इसके काफी आप देख सकते हैं इस तरह से पूले होते हैं थास के यह आप देख रहे हैं सर्बंजी के ब्लॉक आप इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर करिएगा आपको इस तरह पहार की लाइब दिखाई जाएगी अब आप देख सकते हैं यह धनांदार बनाया जा रहा है तूका बोलते हैं इसको वही भासा में आप इसके माल कर राउंड तूक में जो से पता बढ़ाई जो इससे पानी जो बारिस आएगी बरसात के दिनों में जब तक भी सुरक्षित रहेगा इसके अंदर पानी नहीं जाएगा जिससे यह घास सुरक्षित रहेगी और इस तरह ध्लन यानि किरभुजाकार इसको बनाया जाता है नीची से पूरा थैला और पूरा बैलेंस करते हुए बहुत ज्यादा कलाकारी और बहुत ज्यादा इसमें जो है अन्भाव की ज़रूरत होती है हर को इसको बना पार की बहसा में अभी आपके आदो में अन्भाव बहुत निकालते हुए यहां से हमाले भी दिख रहा है हमाले के भी आप दरशन कर सकते है हुब्सूरा द्रिस से यह उपर सड़क है, इस्कूल की गाड़ी आ गई है, हमारा कृस्नाइस में स्कूल जाता है भी रिनाज जाता हमारा बन चुका है, अब इस लूटे की चोकी रखी जाएगी, यह देखिए कैसे लगाई जाती है, इसे क्या है जो बरसाद इस पर डारेक्ट पड़ेगी और सीधे धलान के द्वारा नीचे आ जाएगी, यह कूला है कूले के रख्ते, सीधे पानी बाहर चले जाएग यह दूटी का टाल है, इसको हमने यह आ पैका, अब इसका सपोर्ट लिया जाएगा इसको बादा, इसको बादा, अब नीचे आने की यह टेखनीक होथी है लूटे पे, बहुत आराम से और उससे आना पड़ता है, बहुत रिस्की होता है, लूटा बनाना, और इस तरह से लूटा हमारा बनके तैयार हुआ, और पापा दिरे नीचे आते हुए लूटे से, यह उस रस्ती को भी निकाल लिया आ है, और यहां से अब सीधे, जम्प करेंगे, और लूटा बनके हमारा तैयार हुआ, यह आज हमारा फाइनल लूटा इस साल की खास कटाई, अस्वास के मेने से जो चली आ रही थी, अज है पूरी हुए।